प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को लेकर सभी किसान भाइयों के लिए बहुत ही अच्छी खबर आ चुकी है। आज फाइनली प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का बेनिफिशियरी स्टेटस है जो किसान pm kisan के पोर्टल पर चेक करते हैं वो अपडेट हो चुका है, बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन में और बिल्कुल सही तरीके से अपडेट हो चुका है। इतने दिन pm kisan के पोर्टल पर काम चल रहा था तो वहाँ पर बहुत सारे किसानों के लैंड सीडिंग में लैंड सीडिंग होते हुए भी ना लिखा रहा था, यानी नो लिखा रहा था। बहुत सारे किसानों का P F M S bank accept होते हुए भी नो ट्रांसफ़र और रिजेक्टेड इस तरह से कुछ दिखा रहा था। तो आज सभी का जो रिजेक्टेड या फिर नो ट्रांसफ़र था उनका एक्सेप्ट हो चुका है। और बहुत सारे ऐसे किसान भी थे जिनका जो अगली किस्त सत्रह अक्टूबर को मिली थी वहाँ पर आरएफटी और पेमेंट प्रोसेस लिखा रहा था, तो उन किसानों का भी स्टेटस अपडेट हो चुका है। लेकिन ये कौन से किसानों का हुआ है, किस तरह से अपडेट हुआ है, चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं। और वीडियो देखने के बाद अपना स्टेटस भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और pm kisan योजना से रिलेटेड हम पूरी जानकारी देते हैं, तो आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो सभी किसान भाई यहाँ पर अपना मोबाइल एवं रजिस्ट्रेशन नंबर में से कोई एक डालकर इमेज को डालकर अपना स्टेटस ओपन कर लीजिएगा। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर अवेलेबल नहीं है तो इसका भी हमने कंप्लीट वीडियो बना रखा है, आप मात्र एक मिनट के अंदर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं, तो पिछला वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं किसान का स्टेटस ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं उस किसान का दो दिन पहले का स्टेटस दिखाता हूँ, उस समय उस किसान के स्टेटस में क्या क्या दिखा रहा था और आज क्या बदलाव हुआ है। तो किसान भाई बेनिफिशियरी स्टेटस मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पर आप जैसे नीचे की तरफ आओगे तो इस किसान का यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी। यहाँ पर आप देख सकते हो इसका एलिजिबिलिटी यस है, लेकिन पेमेंट मोड यहाँ पर खाली दिखा रहा है, अकाउंट नंबर आगे दिखाए जा रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो transfer to P F M S status no transfer दिखा रहा है और आगे रीजन दिखा रहा है रीजन फॉर नो ट्रांसफर वो पी एफ एम एस उन्नीस सौ उनसठ एक एक। और ये जो डेट ऑफ बर्थ दिखाई जा रही है ये किसान की है जिसके नाम ज़मीन है, उस किसान की यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ दिखाई जा रही है। जो, जो किसान बोल रहे थे कि हमारे P F M S no transfer दिखा रहा है और रीजन के आगे डेट दिखा रखी है, तो ये डेट उस किसान की है जो pm kisan योजना में जुड़ा हुआ है और जिसके नाम से ज़मीन है उस किसान की ये डेट ऑफ बर्थ है। आप चेक कर लीजिएगा, आपकी जो पुरखों की ज़मीन है उसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर दिखाई जा रही थी। फाइनली दोस्तों आज ही अपडेट हो चुका है और आज ये जो नो ट्रांसफ़र है वो बिल्कुल एक्सेप्ट हो चुका है। अभी आप अपना स्टेटस चेक कर लीजिएगा। ये सभी किसानों के लिए बहुत अच्छी खबर है। और मैंने दो दिन पहले वीडियो बनाया था, उसमें सभी किसानों को यही बताया था कि आप बिल्कुल न घबराएं, आप सिर्फ वेट कीजिएगा। ये जो नो ट्रांसफ़र दिखा रहा है, नेक्स्ट टाइम जब भी ये ट्रांसफ़र होने के लिए पी एफ एम एस के पास जाएगा उस समय अगर आपके डॉक्यूमेंट सही पाए जाते हैं तो ये ऑटोमेटिक एक्सेप्ट हो जाएगा। पी एफ एम एस के पास ये दस्तावेज अभी भेजे गए थे तो आज ये एक्सेप्ट हो चुके हैं, आप अपना स्टेटस चेक कर लीजिएगा। अब हम नीचे की तरफ जाते हैं, यहाँ पर आपका जो P F M S bank status है वो आज एक्सेप्ट दिखाएगा और ये ऑप्शन हट चुका है, जो नो ट्रांसफ़र वाला था ये हट चुका है क्योंकि पी एफ एम एस ने आज सभी का एक्सेप्ट कर दिया है। और यही जानकारी मैंने पहले ही बताई थी, तो ऐसी जानकारी मैं देता रहता हूँ, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।
अब यहाँ पर नीचे जो लैंड सीडिंग नो लिखा रहा है उनमें से बहुत सारे किसानों का आज यस हो चुका है। जो टेक्निकल एरर की वजह से यहाँ पर नो दिखा रहा था वो आज सोल्व हो चुका है और जिनका अभी भी नो दिखा रखा है वह किसान अभी पटवारी या लेखपाल के पास जाकर सुधार करवाएं, जिसका मैंने कंप्लीट वीडियो पहले ही बना रखा है। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर खाली स्टेटस दिखा रहा है उन किसानों का जिनका किसी टेक्निकल एरर की वजह से या फिर जो किस्त सत्रह अक्टूबर को मिली थी उसके जगह यहाँ पर पेमेंट प्रोसीड या फिर R F T sign by state दिखा रहा था, तो उन सभी किसानों का आज अपडेट हो चुका है। तो चलिए इस किसान का लेटेस्ट स्टेटस अब आप आज का अपडेट करके जो आया है वो हम स्टेटस आपको दिखाते हैं। तो किसान भाई यहाँ पर आप देख सकते हो इस किसान का जो आज वाला लेटेस्ट स्टेटस है वो मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे की तरफ आप जैसे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर इस किसान का जो farmer record has been accepted दिखाने लग गया है, पेमेंट मोड आधार दिखा रहा है और लैंड सीडिंग यस दिखा रहा है। और नीचे की तरफ यहाँ पर मैंने बताया था ट्रांसफर वाला वो हट चुका है, अब एक्सेप्ट हो चुका है। और नीचे की तरफ देख लीजिए इस किसान को यहाँ पर पहला इंस्टॉलमेंट है वो मिल चुका है, यहाँ पर मध्य बिहार ग्रामीण बैंक में मिला है। तो यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं सत्रह दस दो हज़ार बाईस को जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने बटन दबाकर जो पैसा जारी किया था वो आज यहाँ पर क्रेडिट भी दिखाने लग गया है। तो आज सभी किसानों के लिए बहुत बड़ा अपडेट है, आज सही स्टेटस किसानों का आ चुका है। अगर आपको जानकारी से लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद किसान मित्रों, मिलते हैं कोई नई जानकारी के साथ।